क्या आप जानते हैं उसमें कितने हिंदू मारे गए थे? आप नहीं जानते होंगे। इस सरीखी जितनी भी जानकारियां हैं केवल और केवल एक स्थान पर आपको मिलेंगी, ढाई मोर्चे का चक्रव्यूह। मैं इसको प्री बुकिंग पर इतने समय के लिए क्यों रख रहा हूं? क्योंकि मुझे पता है कि जिस दिन ये किताब बाहर निकलेगी इस पर प्रतिबंध लगने के हर एक भरसक प्रयास किए जाएंगे। जितने लोग इसको प्री बुक कर रहे हैं, हो सकता है कि केवल उन्हीं तक ये किताब पहुंच पाए। नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। आज हम बात करने वाले हैं Moscow के अंदर जिस प्रकार से आतंकवादी हमला करके एक कायराना कौम ने, एक कायर कौम, बेहद कायर कौम ने मासूम लोगों को गोलियों से भून दिया और उसके बाद में पूरे के पूरे हॉल में आग लगा दी है। ये एक म्यूजिक कंसर्ट हो रहा था जहां पर एक हॉल के अंदर तकरीबन 6000 रूसी लोग थे, बाहर के विदेशी लोग भी, मेहमान भी यहां पर आए हुए थे। 4 से 5 मुसलमानों ने दनादन गोलियां चलाकर इन लोगों को भूनना शुरू कर दिया है। जिस समय पर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उस समय पर लगभग एक लोगों के मारे जाने तथा 200 से अधिक लोगों के घायल होने की सूचना आ रही है। यह करने के बाद में लोगों ने इस पूरे हॉल को आग लगा दी। अब हमें इस मॉडल को समझने की आवश्यकता है। इसके बाद में आईएसआईएस के यानी कि खुरासान ने इसकी जिम्मेदारी ली है। खुरासान क्या है, उसका मॉडल क्या है, भारतवर्ष में वो कितना एक्टिव है, यहां पर कब कब क्या क्या वो कर चुका है। आईएसआईएस के विषय में सभी लोग अधिकतर जानते हैं, लेकिन खुरासान के बारे में लोग नहीं जानते हैं। इसी प्रकार के कायराना हमले पहले भी कहां कहां पर हो चुके हैं, इसके विषय में हम बात करेंगे। और यह महीना चल रहा है रमजान का, और इस दौरान खास करके टारगेट करके क्यों काफिरों को मारा जाता है, इस दौरान यदि किसी मुसलमान की मौत हो जाती है तो क्यों कहा जाता है कि उसको डायरेक्ट जन्नत मिलेगी। और इसका छोटा सा एक उदाहरण हमने देखा है बदायूं में, जहां पर दो मासूम बच्चों को जान से मार दिया गया बड़ी बेरहमी के साथ मोहम्मद साजिद के द्वारा, लेकिन उसके बाद में तीस हजार मुसलमान उसके जनाजे के पीछे निकलते हैं, जबकि हमारे देश के प्रमुख वैज्ञानिक एपीजे अब्दुल कलाम साहब के पीछे सौ मुसलमान भी नहीं थे। इसी का पूरा खुलासा मैंने ढाई मोर्चा के चक्रव्यूह नामक पुस्तक में किया है, जिसकी प्री बुकिंग चल रही है। और दोस्तों, इस होली के बाद इसकी प्री बुकिंग समाप्त हो जाएगी। इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो साढ़े पांच सौ रुपए, जो छूट अभी मिल सकती है वो बाद में नहीं मिल पाएगी। इस पुस्तक को लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग प्रत्यक्ष अपनी आंखों के सामने ये बात देखते हुए भी कि इतनी सारी हिंसाएं हिंदुओं के खिलाफ हो रही हैं, उसके बावजूद भी उन्होंने अपना सर जो है वो शतुरमुर्ग की तरह धरती में धसा रखा है। विवेक का इस्तेमाल करके उसको बाहर निकाल करके सामने हो रही हिंसा को वो लोग देख नहीं पा रहे हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि जो जो हमला हुआ है खुरासान मॉडल के जरिए या उसके अनुसार, ये पहले कब कब कहां कहां पर हो चुका है। ठीक इसी प्रकार का हमला कसाब ने किया था महाराष्ट्र के मुंबई में, जब उसने छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम से बने हुए रेलवे टर्मिनल पर पहुंच करके वहां मासूम लोगों की जान ली थी। उसके बाद में वो ताज होटल पहुंचा और वहां पर भी उसने काफी लोगों की जान ले ली थी। वही मॉडल इस्तेमाल किया गया था नोवा फेस्टिवल मना रहे इजरायलियों के ऊपर, जब फिलिस्तीन के हमासी आतंकवादियों ने बॉर्डर तोड़ करके ना केवल मासूम छोटे बच्चों की जान ली थी, महिलाओं का सम्मान करने वाले, उनको अधिकार देने की बड़ी बड़ी बात करने वाली किताबें हवा हवाई का पालन करने वाले लोगों ने ही वहां से जिन महिलाओं को, स्त्रियों को उठाया था, उनकी भी नग्न परेड कराई गई थी। इसके बाद में हम आते हैं खुरासान मॉडल का Moscow में हुआ यह हमला, जहां पर अभी तक एक लोग मारे जा चुके हैं। हमें सबसे पहले समझना होगा कि खुरासान मॉडल है क्या, खुरासान है क्या। खुरासान एक काल्पनिक शहर है जो तीन देशों के बॉर्डर पर मिलकर के बना है। खुरासान का अर्थ होता है जहां पर सूर्य निकलता है। खुरासान मॉडल आईएसआईएस की तरह डायरेक्ट क्रूरता करने पर इतना ज्यादा विश्वास नहीं करता है, बल्कि वो इंटरनेट का सही प्रयोग करता है अपनी नजरिए से, हमारे नजरिए से नहीं। उसका एक बेहतर प्रयोग करते हुए वो क्या करता है कि वो मुसलमानों को ऐसा रेडिकल कंटेंट भेजता है, उनकी ब्रेन वॉशिंग करता है और वो अपने गिरोह में शामिल करता है। भारतवर्ष से भी काफी सारे लोग पहले भी आईएसआईएस से प्रभावित हुए, उसके साथ में जुड़े और वही लोग खुरासान मॉडल के साथ में भी मिलकर के काम करने लगे। खुरासान यानी कि वो जो धरती के नीचे नीचे काम करता है। बहुत सारे नेता हैं जो कहते हैं कि हम इनके हाथ में कंप्यूटर देंगे, लैपटॉप देंगे, लेकिन दोस्तों जिसका पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर ही खराब हो चुका है, करप्ट हो चुका है और दिमाग अभी भी चौदह सौ साल पुराने समय में पड़ा हुआ है, जहां पर लिखा गया, जहां पर कहा गया कि जब ये महीना बीत जाएगा उसके बाद में इन मुशरिकों को घेरो, मारो, काटो या फिर तब तक पीटो जब तक ये जजिया ना दे दें। ये वही पुस्तक है जिस लोग, ये वही लोग हैं जो उस पुस्तक का पालन करते हैं जिसकी वर्स नंबर 533 में स्पष्ट कहा गया है कि इन लोगों को मार देना चाहिए। ये वही लोग हैं जो उस किताबे हवा हवाई का पालन करते हैं जिसमें साफ कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति दुनिया में कहीं पर भी रहता हो, चाहे वो भले ही हमें जानता ना हो, चाहे हमारी उनसे दुश्मनी ना हो, उनकी हमसे दुश्मनी ना हो, लेकिन अगर वो हमारी आयतों को डिनाई करता है या मानने से मना कर देता है तो उसको कर दो। तो अगर इस तरीके की आइडियोलॉजी पर काम करने वाली कोई पूरी की पूरी जमात, पूरा का पूरा गिरोह होगा, उसके हाथ में अगर हम लैपटॉप कंप्यूटर भी देंगे तो उसका इस्तेमाल वो बम बनाने, सीखने, फोड़ने में ही करेगा कि उसमें टेक्नोलॉजी किस प्रकार से इस्तेमाल की जाए। यहां पर बताया यह जा रहा है कि इसके पीछे अमेरिका भी हो सकता है, ताकि तीसरा विश्व युद्ध यहीं के यहीं छेड़ा जा सके। हो सकता है कि नाटो कंट्रीज जो चाहती हैं कि Russia पीछे हटे और यूक्रेन नाटो कंट्रीज में शामिल हो जाए, और हो सकता है कि जो डीप स्टेट होता है उन्होंने भी यह हमला करवाया हो। ये जो सारी की सारी थ्योरीज हैं मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि अभी एक दो घंटे के बाद ही मुसलमानों का ये भी आर एन डी रोना शुरू हो जाएगा कि ये तो करवाया गया काम है, लेकिन ये लोग कर क्यों रहे हैं भाई। यानी कि पूरी की पूरी कौम इस बात पर बिदक सकती है कि अगर हम रोड ब्लॉक करके नमाज पढ़ रहे हैं, एंबुलेंस को रास्ता नहीं देंगे, स्कूल बसेस को रास्ता नहीं देंगे, बच्चों महिलाओं को रास्ता नहीं देंगे, पेशेंट को रास्ता नहीं देंगे, और हमें वहां से हटाने का कार्य यदि कोई पुलिसकर्मी करेगा तो हम हंगामा मचा देंगे और अगले जुम्मे वहां पर आकर के पूरी छावनी बना देंगे। तो क्या उस कौम के लोगों को यह बात नहीं पता थी कि कोई डीप स्टेट हथियारों की तस्करी के कारण से उससे इन्फ्लुएंस होकर के तुमको यहां से उठवाना चाहता है? मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं दोस्तों कि हिंदुस्तान के अंदर भी इस प्रकार की लगातार चीजें चल रही हैं। कर्नाटक के अंदर उडुपी में एक कॉलेज में जो बाथरूम होता है लड़कियों का, उसके अंदर मुसलमानियों ने कैमरा फिट कर दिए थे और जब ये वीडियोस और ये फोटोज बाहर आए, वायरल हुए, तो उसके बाद में मुसलमानियों ने और एलकेएफसी जो फैक्ट चेकर्स बैठे हुए हैं मौलाना, उन्होंने क्या कहा था कि तो एक प्रैंक है। दोस्तों ये प्रैंक कभी भी किसी मुसलमानी लड़की के साथ में क्यों नहीं होता है? मानसिक विक्षिप्त लड़का केवल मंदिर पर ही हमला क्यों करता है? केवल मूर्ति पर ही पेशाब क्यों करता है? वो कभी भी मस्जिद पर हमला, उसको तोड़ना या फिर मजार पर जाकर के पेशाब क्यों नहीं करता है? यही चीजें होती हैं कि जब हमें अपने इतिहास के विषय में नहीं पता हो जाए, जब हमें तर्क शक्ति के बारे में नहीं पता होता है, तो हम इन लोगों के इन भलावों में आते हैं कि अरे हिंदू तो नफरती हैं, असहिष्णु हैं, ये तो अपराधियों के साथ में खड़े होते हैं तो उनको माला पहना देते हैं। अच्छा, और एक अपराधी जिसने मासूम बच्चों की हत्याएं की थी, उस व्यक्ति के साथ में जब तीस हजार लोग उसके जयकारे करते हुए जा रहे हैं, उसको गाजी मान रहे हैं, उसको उसकी लाश को हाथ लगाने के लिए तरसे जा रहे हैं, उसके ऊपर मिट्टी डालने में अपने आप को समझ रहे हैं कि बड़ा शवाब मिल गया है, उन लोगों का जो मेंटेलिटी है, जो आइडियोलॉजी है, उसके ऊपर बात नहीं होनी चाहिए क्या? इन पांच लोगों को भी बचाने का प्रयास किया जाएगा, आप थोड़ा सा वेट कीजिए। लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि जो चौदह सौ साल से लगातार कत्लो गारत मचाते आ रहे हैं इस महीने के दौरान, उनकी विचारधारा किसी डीप स्टेट, किसी अमेरिका या किसी Russia से प्रभावित नहीं होती है। वो पांच तैंतीस देखता है, वो नौ पांच देखता है, वो तीन इक्कीस देखता है, वो इस प्रकार की चीजें पढ़ता है। वो ये नहीं जानता, वो ये नहीं समझता कि मोदी क्या कह रहा है, शाह क्या कह रहा है, योगी क्या कह रहा है, Putin क्या कह रहा है, ट्रंप क्या कह रहा है। ये चीजें उसको कभी भी छू नहीं सकती हैं। उसका अपना सॉफ्टवेयर है जो पूरी तरीके से चौदह सौ साल पहले ही रेडिकलाइज्ड हो चुका था। अपनी बहन बेटियों को यदि आपने बचाना है और इस महीने के दौरान में क्या-क्या घटित होता है और क्यों होता है और कहां-कहां पर क्या-क्या घटित हो चुका है, तो इस किताब को अवश्य पढ़िए। होली तक इसकी प्री बुकिंग पर हम छूट दे पाएंगे, उसके बाद में इसकी प्री बुकिंग समाप्त हो जाएंगी। अब हम बात करते हैं कि खुरासान मॉडल ने हिंदुस्तान में कब कब क्या-क्या किया है। दो हज़ार सत्रह में उज्जैन में ट्रेन में बम धमाके हुए थे, खुरासान मॉडल नहीं कराए थे। हिंदुस्तान में जो मुसलमानों का रिक्रूटमेंट चलता है आतंकवादियों के लिए, वह भी खुरासान मॉडल ही करवाता है। उत्तर प्रदेश लखनऊ में एक एनकाउंटर हुआ था जिसमें सैफुल्ला नाम का एक आतंकवादी मारा गया था। यह व्यक्ति भी खुरासान मॉडल का ही एक रिक्रूटर था जो कि हिंदुस्तान के ही मुसलमानों को, युवाओं को रेडिकल बना करके उनका ब्रेन वॉश करके आतंकवादी संगठनों में शामिल करने का काम किया करता था। अभी कुछ ही महीनों पहले दिल्ली से भी एक आईएसआईएस के यानी कि खुरासान का एक आतंकवादी गिरफ्तार हुआ था, जो कि मुसलमानों को लगातार इन मॉडल्स में भर्ती कराने का काम कर रहा था। जरा सोचिए, जो तीस हजार लोग बदायूं में इकट्ठे हुए थे उनमें से कितने हो सकते हैं जो आईएसआईएस या खुरासान के संपर्क में आए होंगे या पीएफआई के संपर्क में आए होंगे। एंटी सीए प्रोटेस्ट के दौरान भी जिस समय पर पीएफआई का नाम आया था उसके पीछे यदि किसी की बैकबोन लगी हुई थी या किसी का सपोर्ट या किसी का हाथ लगा हुआ था तो वो खुरासान मॉडल ही था। दिल्ली के अंदर जो दर्जनों हत्याएं हुई थी उसके पीछे पीएफआई और इंडियन मुजाहिदीन साथ ही साथ खुरासान मॉडल का हाथ था। आप सभी जानते हैं कि इंडियन मुजाहिदीन वाले जो इंडियन मुस्लिम्स हैं वो हमेशा कहते हैं कि भाई ये हम भी इंडियन हैं, लेकिन मैं मानता हूं कि बहुत सारे इनमें से इंडियन मुजाहिदीन वाले इंडियंस हैं। वही लोग जो कहते हैं कि सबका खून शामिल है यहां की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है, वही लोग हिंदुओं के हत्यारों के जनाजे में पीछे पीछे उसको शहीद बताते हुए चलते हैं। वही लोग इस महीने को पाक भी बताते हैं और वही लोग इस पाक महीने के दौरान काफिरों की होती हुई हत्याओं को जस्टिफाई भी करने के लिए आ जाते हैं। इतना दोगलापन कहां से आता है? अंत में सिर्फ एक छोटी सी जानकारी देते हुए मैं इस वीडियो को समाप्त करूंगा। आप सभी जानते हैं, मैंने जिक्र किया है कि किस प्रकार से ताज होटल पर जाकर के हमला किया गया था, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कसाब के जन्मदिन के दिन ही हिंदुस्तानी मुसलमानों ने एक जश्न मनाया था जिसमें कि उन्होंने मुंबई में बम फोड़े थे। क्या आप जानते हैं उसमें कितने हिंदू मारे गए थे? आप नहीं जानते होंगे। इस सरीखी जितनी भी जानकारियां हैं केवल और केवल एक स्थान पर आपको मिलेंगी, ढाई मोर्चे का चक्रव्यूह। मैं इसको प्रीबुकिंग पर इतने समय के लिए क्यों रख रहा हूं? क्योंकि मुझे पता है कि जिस दिन ये किताब बाहर निकलेगी इस पर प्रतिबंध लगने के हर एक भरसक प्रयास किए जाएंगे। जितने लोग इसको प्रीबुक कर रहे हैं, हो सकता है कि केवल उन्हीं तक ये किताब पहुंच पाए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आप भी 1400 साल पुरानी इस मानसिकता से थोड़े से भी आगाह हुए हैं या अपने मित्रों को कराने को प्रेरित हुए हैं तो इस वीडियो को सबके साथ में शेयर अवश्य करें। सत्य सनातन आपका अपना चैनल है, इसको स्वयं भी सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों से भी करवाएं। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।